CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 science का चैप्टर 10, जिसका नाम है fun with magnets, वो डिस्कस करेंगे। पुरानी वाली ncert बुक में ये आपका चैप्टर नंबर 13 है। पिछले चैप्टर्स की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको class 6 science की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो। पहेली और बूझो एक जगह पर गए जहाँ पर बहुत ज़्यादा वेस्ट मटेरियल था, कूड़ा कबाड़ वगैरह था। Was piled into huge heaps. Piled का मतलब एक के ऊपर एक चीज़ों का रखना, हीप्स मतलब ढेर। तो वेस्ट मटेरियल एक के ऊपर एक रखे थे, यानी कूड़ा कबाड़ एक के ऊपर एक रख के पूरा उसका ढेर बना हुआ था। तो ऐसी जगह पर वो गए तो कुछ एक्साइटिंग हुआ वहाँ पर। क्या एक्साइटिंग हुआ? एक क्रेन जो है वो मूव कर रही थी towards the heap of junk. Junk मतलब कबाड़। तो कबाड़ का जो ढेर लगा था उस तरफ एक क्रेन मूव कर रही थी। नीचे आप इमेज में देख सकते हो इस तरह से क्रेन है। The long hand of crane lowered a block over a heap. तो एक क्रेन का लंबा सा हाथ टाइप का है, ये आप देख सकते हो। यहाँ से ऐसे स्ट्रिंग टाइप की डोरी टाइप की लटक रही है और इससे अटैच है एक ब्लॉक। तो इस ब्लॉक को ऐसे नीचे किया जा रहा है ढेर की तरफ। It then began to move, और उसके बाद फिर उसको मूव कराया जा रहा है, यानी इधर से उधर जो ढेर लगा हुआ है इसके ऊपर ऊपर मूव कराया जा रहा है। अब गेस करो क्या हुआ। Many pieces of iron junk were sticking to the block. तो वो लोहे जो कबाड़ बन गए थे उनके जो टुकड़े थे वो इस ब्लॉक पे चिपक रहे थे। जैसे जैसे ये ब्लॉक मूव कर रहा था, यानी कूड़े के ढेर के ऊपर से जैसे जैसे मूव कर रहा था, तो उस कूड़े के अंदर जो लोहे के टुकड़े थे जो कि कबाड़ बन चुके थे, भाई कबाड़ है तभी तो उसको फेंका गया था वहाँ, तो वो उस ब्लॉक पे चिपकने लगे। पहेली और बूझो ने बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक पढ़ी थी मैग्नेट्स के बारे में, तो वो तुरंत समझ गए कि यहाँ पर ना एक Magnet होगा जो कि अटैच होगा क्रेन के एंड से। वही जो ऊपर ब्लॉक दिख रहा है ना हमको, ये Magnet होगा, ये जो इस पर यहाँ पर लगा हुआ है। तो वो समझ गए तुरंत कि ये एक Magnet होगा और यही जो Magnet है वो पिक कर रहा है जो आयरन है जंक यार्ड में उनको। भाई ढेर के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, लकड़ी है, प्लास्टिक है, पेपर है, कपड़े हैं, सारी चीज़ें मिक्स रहती हैं, उसी में आयरन भी है। तो इस क्रेन से Magnet को लटका देते हैं, फिर इसके ऊपर ऊपर मूव कराते हैं, तो जो लोहा होगा उस कबाड़ के अंदर छुपा हुआ वो आके ऊपर चिपक जाएगा। आपने मैग्नेट्स को देखा होगा और उनके साथ खेल के आपने एंजॉय भी किया होगा। क्या कभी आपने स्टिकर्स देखे जो कि चिपके रहते हैं आयरन सरफेसेस से? जैसे आपकी अलमीरा हो गई ना, लोहे की अलमारी है, तो वो स्टिकर उस पर लगाओ तो वो चिपक जाएंगे। तो वो क्यों चिपक जाते हैं? उन स्टिकर्स में पीछे Magnet लगे होते हैं। इसी तरह से रेफ्रिजरेटर का जो डोर होता है वो ऐसे जाकर करीब जाता है तो वो बंद हो जाता है, क्योंकि अंदर उसके Magnet लगा होता है। इन सम पिन होल्डर्स, तो कुछ जो आपके पिन होल्डर्स होते हैं, ये आप यहाँ इमेज में देख सकते हो, ये पिन होल्डर होता है, इसके अंदर पिन होती है, बीच में आप जो इस तरह से देख रहे हो ना, यहाँ पर ये Magnet होता है, इसी से पिन चिपकी रहती है। The pin seems to be sticking to the holder, तो आपको ऐसे लगेगा कि वो होल्डर से चिपकी हुई है। तो वो क्यों चिपकी होती है? Magnet की वजह से। कुछ आपके पेंसिल बॉक्सेस होते हैं, उनकी जो लिड होती है, उनका जो ढक्कन होता है, वो टाइटली फिट हो जाता है जब उस बॉक्स को हम बंद करते हैं। Even without a locking system, यानी उस बॉक्स के अंदर लॉकिंग सिस्टम नहीं होता, लेकिन उसके बाद भी बंद हो जाते हैं। भाई बॉक्स अलग-अलग तरीके के होते हैं, कुछ होते हैं उसमें लॉक करने वाला सिस्टम होता है, लेकिन कुछ ऐसे बॉक्स भी होते हैं जिनके अंदर लॉक वाला सिस्टम नहीं होता, लेकिन फिर भी आप उनको बंद करने की कोशिश करोगे तो वो खट से चिपक के बंद हो जाएंगे।
तो वो क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पर Magnet लगा होता है। जैसे यहाँ पर बॉक्स जो बना है आप देख सकते हो, यहाँ पर ऐसे Magnet लगा है, यहाँ पर लगा है। तो जब इसको ऐसे बंद किया जाता है तो जैसे ही ये Magnet करीब आते हैं तुरंत चिपक जाते हैं और बॉक्स बंद हो जाता है। तो ये जो आपके स्टिकर्स हो गए, पिन होल्डर हो गए, पेंसिल बॉक्सेस हो गए, इनके अंदर Magnet फिट होता है। अगर आपके पास इनमें से कोई आइटम है तो ज़रा पता करना कि Magnet कहाँ पर छुपा हुआ है। कभी-कभी ऐसे बाहर खुले में नहीं दिख रहा होता, Magnet अंदर होता है, तो वो आपको थोड़ा सा ढूंढना है कि कहाँ पर है magnet. How magnets were discovered. अब Magnet कैसे खोजा गया था, पहली बार कैसे पता चला कि हाँ ये Magnet है, इसका ये काम है। तो देखो सही कहानी किसी को नहीं पता। ऐसा कहा जाता है कि एक शेफर्ड था, चरवाहा था, उसका नाम मैग्नीज था, जो कि बहुत पहले ग्रीस के अंदर रहता था। वो अपनी भेड़ बकरी को चराता था, पास में माउंटेन थी तो वहाँ उनको चराने के लिए ले जाता था। उसके पास एक स्टिक थी, छड़ी थी, जिससे उनको जो है वो कंट्रोल करता था। उसकी स्टिक में एक छोटा सा लोहे का टुकड़ा लगा था एक किनारे पर। एक दिन क्या हुआ, वो सरप्राइज हो गया। कैसे सरप्राइज हो गया? To find that he had to pull hard to free the his stick from rock. एक चट्टान पे उसकी जो छड़ी है वो जब टच करी तो उसको खींचने में थोड़ी ताकत लगी। ऑन द माउंटेन साइड, यानी पहाड़ी वाले इलाके में एक चट्टान पे उसकी छड़ी छू गई, तो जब उसको खींच रहा था तो ऐसा लग रहा था कि थोड़ी ताकत लगानी पड़ रही है। It seems as if the stick was being attracted by the rock. तो ऐसा लगा जैसे वो जो स्टिक है उस पत्थर से अट्रैक्टेड हो गई, अपनी तरफ खींच रही है। तो वैसे अगर हम छड़ी से किसी पत्थर को टच कराएँ तो चिपकेगी नहीं, तो नॉर्मली तो ऐसे ही होता है। लेकिन उसकी जो छड़ी थी वो उस रॉक पे चिपक गई, थोड़ी ताकत लगानी पड़ी उसको अलग करने के लिए। तो ये पहली बार उसने देखा था कि यार ऐसा कैसे हो गया, ये कैसे चिपक गई। तो ये देख के वो सरप्राइज हो गया। तो वो जो रॉक थी वो कोई मामूली रॉक नहीं थी, बल्कि क्या थी, वो एक नेचुरल Magnet था। और उसने किसको अट्रैक्ट किया, वो जो आयरन टिप थी, भाई पूरी छड़ी उसकी लकड़ी की रही होगी, वो लोहे का जो टुकड़ा लगा था, अगर पूरी लकड़ी की होती तो बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं करती, लेकिन उस लोहे के टुकड़े की वजह से उसकी जो स्टिक थी वो रॉक से चिपक गई। तो ऐसा कहा जाता है कि इस तरह से जो नेचुरल Magnet है उसको डिस्कवर किया गया था। अब नेचुरल Magnet उसे क्यों कह रहे हैं, क्योंकि उसको किसी इंसान ने नहीं बनाया था, भाई माउंटेन में पहले से ही पड़ा था, वो चट्टाने हैं, तो वो पहले से ही नेचर में प्रेजेंट थी। तो इस तरीके की रॉक को नाम दिया गया मैग्नेटाइट, यानी ऐसी रॉक जो लोहे को अपनी तरफ खींचती हैं, उनका नाम क्या दिया, मैग्नेटाइट। ये नाम याद रखना। शायद जो शेफर्ड का नाम था उसी पे उसका मैग्नीज नाम था ना, तो मैग्नीज से मैग्नेटाइट मिलता जुलता है, तो एक कहानी ये कही जाती है। अभी जो मैग्नेटाइट होता है इसके अंदर आयरन होता है, लोहा होता है। अच्छा, कुछ लोग दूसरी कहानी को बिलीव करते हैं, वो क्या मानते हैं, the magnetite was first discovered at the place called Magnesia. तो कहा एक जगह थी ना, उसका नाम है मैग्नीसिया, तो वहाँ पर ये सबसे पहले डिस्कवर किया गया था, तो उसी से इसका नाम पड़ गया मैग्नेटाइट। तो अलग-अलग कहानी है, किसी को क्लियर नहीं पता कि हाँ कब ये खोजा गया था, किसने खोजा था, कहाँ मिला था। The substance having the property of attracting iron are known as magnets. तो Magnet इसको कहते हैं वो सब्सटेंस जिनके अंदर ये प्रॉपर्टी होती है, ये काबिलियत होती है कि वो लोहे को अट्रैक्ट करें, अपनी तरफ खींच सकें, उन्हें हम क्या कहते हैं, मैग्नेट्स कहते हैं।
This is how the story goes. तो इस तरह से ये कहानी चलती जाती है। इन एनी केस, तो कोई भी बात रही हो भाई, कहानी से हमको क्या लेना देना, किसने खोजा, कब खोजा। मेन चीज़ ये है कि लोगों ने डिस्कवर कर लिया एक खास तरीके की रॉक जिसके अंदर प्रॉपर्टी थी। क्या प्रॉपर्टी थी, क्या खासियत थी कि वो लोहे के टुकड़े को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, खींचे। उन्हें ये भी पता चला ये जो छोटे से टुकड़े हैं रॉक्स के, चट्टान के, इनके अंदर कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके अंदर कुछ खासियत है। एक चीज़ तो हमने देख ली कि वो लोहे को अपनी तरफ खींचते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप आगे पढ़ोगे। तो जिन लोगों ने भी इसको खोजा उन्होंने इसका नाम रख दिया। किनका नाम रख दिया? ये जो नेचुरली अकरिंग मटेरियल्स हैं, यानी वो चट्टानें जो आयरन को अपनी तरफ खींचती हैं, क्या नाम रखा? उनका नाम मैग्नेट्स रख दिया। Later on the process of making magnet from piece of iron was discovered. फिर उसके बाद लोगों ने ये सीखा कि कैसे लोहे के टुकड़े से हम मैग्नेट बना सकते हैं, और इनको क्या कहा गया? Artificial magnets. एक तो आपके नेचुरली मिलते हैं, उसको कोई बनाता नहीं है, ऐसे मैग्नेट को हम नेचुरल मैग्नेट कहते हैं। और वो मैग्नेट जो बनाए जाते हैं, जो इसको इंसान बनाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? Artificial magnets. आजकल ये जो आर्टिफिशियल मैग्नेट्स हैं वो अलग-अलग शेप में प्रिपेयर किए जाते हैं। जैसे आपका बार मैग्नेट हो गया, ये वाली जो आपकी इमेज है ना, चपटा सा, इसको हम बार मैग्नेट कहते हैं। एक आपका हॉर्स शू मैग्नेट होता है, इस तरह से ये जो यू शेप का है, सिलेंडर वाला है ये वाला, और अब बॉल एंडेड मैग्नेट, और ये इस तरह से जिसके दोनों किनारे पे बॉल जैसा बना होता है, तो ये भी एक तरह का मैग्नेट है। तो ये आपको कुछ एग्जाम्पल दिए हैं कि इस इस तरह के शेप होते हैं मैग्नेट के।
कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे। In my opinion Oswal books are best. मैंने इसको देखा है और इसके अंदर वो सारी चीजें हैं जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी मैक्सिमम स्कोर करने के लिए। जैसे मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, एक तो इसके अंदर चैप्टर की आपको समरी मिल जाएगी जो कि रिवीजन में आपको हेल्प करेगी। दूसरा इस तरह के आपको माइंड मैप्स मिल जाएंगे, एक्टिविटी का एक्सप्लेनेशन और उसके क्वेश्चन के आंसर आपको मिल जाएंगे, इन टेक्स्ट क्वेश्चन हो गए जैसे टेबल के सोल्यूशन, और बीच बीच में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो ये आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आर फैट प्रोटीन, ये पूरा क्वेश्चन, इसके सोल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो क्वेश्चन और उसके आंसर यहाँ पर दिया हुआ है। इसी के साथ साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन और जो ncert एग्जाम्पलर है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे विद एक्सप्लेनेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका नया सिलेबस है उसके अंदर जो कॉम्पिटेंसी या critical thinking based question add किए गए हैं, तो वो क्वेश्चन और उनके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो एक कंप्लीट चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। अगर आपको बुक परचेज करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया है, उसे क्लिक करके ओपन कर लेना है। टॉप पे चैनल का नाम लिखा है उस पर क्लिक करना है, फिर रीड मोर पे क्लिक करना है। तो यहाँ देखो class 6 बुक्स का लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ से क्लिक करोगे तो वहां से परचेज कर सकते हो।
अब चलिए एक एक्टिविटी करते हैं। एक्टिविटी 1, आपको एक प्लास्टिक या पेपर कप ले लेना है, उसको फिक्स कर लेना है स्टैंड में with the help of clamp. तो इस तरीके से प्लास्टिक या पेपर का कप ले लेना है और ये आपका स्टैंड है और ये ऐसे आपका ये आपका क्लैंप है जो पकड़ता है। तो ये जो आपका क्लैंप है ये ग्लास को होल्ड करेगा और ये यहाँ पर स्टैंड में फिक्स होगा। अब एक मैग्नेट को उस कप के अंदर रख देना है और कप को आपको पेपर से कवर कर देना है ताकि मैग्नेट दिखाई ना पड़े, यानी उस कप के अंदर छुपा रहे मैग्नेट। अब आपको एक क्लिप ले लेनी है लोहे की और उससे धागे को अटैच कर देना है। तो धागे के एक किनारे पे तो आपको क्लिप अटैच कर देना है और दूसरे किनारे को स्टैंड का जो बेस है वहाँ पर फिक्स कर देना है। अब यहाँ एक बात का ध्यान रखना, जो ट्रिक हम यहाँ पर लगा रहे हैं वो ये है कि जो थ्रेड की लंबाई है वो छोटी होनी चाहिए, यानी इतनी बड़ी ना हो कि वो कप तक पहुँच सके।
अब आपको क्या करना है, उस क्लिप को कप के बेस से करीब लाना है। आपको क्या दिखेगा, जो क्लिप है वो हवा में उड़ रही है बिना किसी सपोर्ट के, पतंग की तरह। तो ये यहाँ नीचे देख सकते हो, ये धागा है, इसको यहाँ नीचे स्टैंड का जो बेस है वहाँ फिक्स कर देना है और दूसरे किनारे पे आपने एक क्लिप लगा दी। ये धागा इतना बड़ा होना चाहिए कि अगर पूरा सीधा करें तो क्लिप इस कप को टच ना कर पाए, थोड़ा सा गैप रहे इसके बीच में। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, कप के अंदर हमने Magnet रखा है, तो ये Magnet क्या करेगा, क्लिप को अपनी तरफ खींचेगा, लेकिन क्लिप धागे से बंधी है और धागा नीचे बेस में फिक्स है। अगर धागे से न बंधा होता तो वो क्लिप Magnet में जाके चिपक जाती, लेकिन धागे से बंधे होने की वजह से वो एक ऊंचाई तक जाने के बाद आगे नहीं बढ़ पा रही है। तो ऐसा लगेगा जैसे हवा में ये टंगी है। तो जिसको ये ना मालूम होगा कि कप के अंदर Magnet है, उसको लगेगा जैसे जादू हो रहा है कि क्लिप अपने आप हवा में उड़ रही है। इसको मैं थोड़ा सा आपको करके दिखाता हूँ।
तो ये मैंने एक छोटा सा लोहे का पीस लिया है और इसको थ्रेड से बांध दिया है। एक एंड जो है वो इसमें बंधा हुआ है और दूसरा यहाँ पर इस पर मैंने फिक्स कर दिया है। मेरे पास स्टैंड वगैरह था नहीं तो उस तरह का सेटअप नहीं बनाया, लेकिन इससे भी आप समझ सकते हो। ये मेरे पास Magnet है, इसकी पावर कम है, इसीलिए वो कप वगैरह रख के एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकता, लेकिन इसमें भी आप समझ सकते हो कि क्या उसमें कराया गया है। अगर मैं इस आयरन पीस को ऐसे उठाऊं और फिर छोड़ दूं तो क्या होगा, नीचे गिर जाएगा। लेकिन अब देखना, इसके थोड़ी दूर पे हम एक Magnet रखेंगे। ये देखो, इसकी थोड़ी दूरी पे हम एक Magnet ले आ रहे हैं और अब मैं अगर इसे छोड़ दूं, ये देखो Magnet से चिपका नहीं हुआ, थोड़ी दूरी पे है, पतंग की तरह ही हवा में उड़ रहा है, क्योंकि ये Magnet से चिपकना चाह रहा है, लेकिन धागे से बंधे होने की वजह से ये ऊपर नहीं जा पा रहा है, इसीलिए हवा में ये लटका हुआ है।
तो समझ गए इस तरीके से ये काम करता है। 10.1 magnetic and non magnetic materials, ये क्या होते हैं इसको समझते हैं। उसके लिए एक एक्टिविटी करना पड़ेगा, एक्टिविटी 2। चलिए हम मैग्नीज के फुट स्टेप्स पे चलते हैं, यानी उसी के नक्शे कदम पे चलते हैं। जैसा उसने किया था उसी तरह से हम भी करते हैं। क्या किया था उसने, वो चरवाहा था, भेड़ बकरी चराता था, तो अपनी भेड़ बकरी लेके वो माउंटेन की तरफ गया। उसके पास स्टिक थी, स्टिक के एक किनारे पर लोहे का टुकड़ा लगा था, उसकी स्टिक Magnet पे चिपक जाती है। ये सारी कहानी हुई थी। उसी तरीके से हम भी करते हैं, हम भी छड़ी लेके निकलेंगे, लेकिन इस बार एक चेंज रहेगा। चेंज क्या रहेगा, position of magnet and iron. Iron और Magnet की जो पोजीशन है उसको चेंज कर देंगे। मैग्नीज की जो छड़ी थी उसमें लोहे का टुकड़ा लगा था जो कि Magnet से जाके चिपका। इस बार जो हमारा Magnet है वो शेपर्ड स्टिक पे लगा होगा, यानी उसकी छड़ी पे लोहे का टुकड़ा लगा था, Magnet बाहर था। इस बार हम क्या करेंगे, स्टिक में Magnet लगा देंगे। अब स्टिक आपको कहाँ मिलेगी, तो आपको एक छोटा सा Magnet लेना है, हॉकी स्टिक ले लो या जो वॉकिंग स्टिक होती है, चलने वाली जो छड़ी होती है, क्रिकेट की विकेट हो गई, इसे आप छोटा सा Magnet अटैच कर दो टेप की मदद से या ग्लू वगैरह लगा के, और चलते हैं फिर मैग्नीज वॉक पे। जैसे वो चल रहा था वैसे हम भी चलते हैं। बस ध्यान रखना हमने क्या चेंज किया है, उसकी छड़ी में लोहे का टुकड़ा लगा था, हमारी छड़ी में Magnet लगा है। उसने स्टिक की मदद से Magnet को खोजा था और हम स्टिक की मदद से आयरन को खोजेंगे, लोहे को ढूंढेंगे, क्योंकि हमारे स्टिक में Magnet लगा है। तो स्टिक को लेके आप कहाँ जाओगे, स्कूल प्लेग्राउंड में चले जाओ, इधर उधर ऐसे आप टहलोगे, फिर देखो आपकी जो मैग्नीज स्टिक है उसने क्या पिकअप किया।
स्कूल ग्राउंड से। भाई ग्राउंड में बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती हैं, तो वही ग्राउंड पे एकदम घुमाओगे ऊपर ऊपर तो कुछ चीज़ें उस पर चिपक जाएंगी। इसी तरह से आप क्लासरूम के अंदर चले आओ और हर ऑब्जेक्ट के पास से उस स्टिक को घुमाओ तो आप देखोगे कुछ चीज़ें होंगी जो कि आपकी स्टिक से चिपक जाएंगी और स्टिक में भी जो magnet लगा है उससे चिपक जाएंगी, और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो उस magnet पे नहीं चिपकेंगी। इसी तरीके से आपको कलेक्ट करना है बहुत सारे ऑब्जेक्ट जो हम डे टू डे यूज़ करते हैं, अपने आसपास जो भी ऑब्जेक्ट हैं उसको आपको कलेक्ट कर लेना है और इनको भी आपको टेस्ट करना है यही मैग्नीज स्टिक से। अब अगर आप इस तरह से छड़ी वगैरह नहीं बनाना चाहते तो सिंपल magnet ही ले लो और उसकी मदद से ऑब्जेक्ट को टच कराओ और ऑब्जर्व करो कि कौन सा ऑब्जेक्ट है जो कि स्टिक कर जा रहे हैं magnet से, चिपक जा रहे हैं। तो इस तरह से अलग-अलग ऑब्जेक्ट पे टच करा कर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन से ऑब्जेक्ट हैं जो कि इस magnet से चिपक रहे हैं, स्टिक कर रहे हैं, कौन से नहीं। फिर आपको एक टेबल बना लेनी है अपनी नोटबुक के अंदर, जैसा कि आपको नीचे दिया हुआ है, और अपने ऑब्जर्वेशन को रिकॉर्ड करना है। अब इस टेबल के अंदर क्या होगा उसकी हम बात कर लें तो सबसे पहले तो आप नेम ऑफ ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट आप ले रहे हो उसका नाम लिख देना है। जैसे आयरन बॉल ले लिया आपने, स्केल ले लिया, शू ले लिया। लास्ट वाले कॉलम में आपको ये नोट करना है कि वो कौन सा ऑब्जेक्ट है जो कि अट्रैक्ट हो रहे हैं magnet से, अट्रैक्टेड बाय मैग्नीज स्टिक या magnet जो भी आपने लिया, तो अट्रैक्ट हो रहा है तो यस और नहीं हो रहा है तो no. Now make a list of material from which these object are made. फिर एक लिस्ट और बनानी है जिसमें जो भी ऑब्जेक्ट आप ले रहे हो वो किस मटेरियल से बना है, किस चीज़ से बना है, वो भी आपको लिखना है। तो बीच वाला जो कॉलम है वो इसी का है, material which object is made of. जैसे आयरन बॉल है वो किसकी बनी है, क्लोथ की, प्लास्टिक की, एल्यूमिनियम की, वुड की, ग्लास की, आयरन की, या और भी जो चीज़ है किसकी बनी है ये आपको लिखना है। तो पहले इतना काम हम कर लेते हैं। कुछ यहाँ पर ऑलरेडी फिल्ड है, जैसे आयरन बॉल हो गई, लोहे की गेंद हो गई, तो ये किसकी बनी होगी, लोहे की बनी होगी। इसको आप टेस्ट करोगे magnet से तो आप देखोगे कि ये magnet से चिपक गया, तो हम यस कर देंगे। इसी तरह आप स्केल का टेस्ट कर लो। स्केल आपकी किसकी बनी होती है, प्लास्टिक की बनी होती है, मेटल की भी आती है, वुड की भी आती है। जो सभी आपने लिया है उसका आपको लिख देना है। जैसे मैं प्लास्टिक का टेस्ट कर रहा हूँ तो प्लास्टिक मैंने लिख दिया। अब प्लास्टिक की जो स्केल है क्या वो magnet से चिपकेगी, नहीं चिपक रही है तो हमने नो कर दिया। इसी तरह आपका जूता हो गया, तो जैसे मान लो लेदर का शू है तो इससे magnet चिपकेगा, तो इसका आंसर है नो। इस टेबल को और थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे, इसमें लिख लेते हैं टम्बलर, जो गिलास होता है वो स्टील का भी आता है, प्लास्टिक के भी आता है, ग्लास का भी आता है, कांच का। तो चलो हम ग्लास वाला लेते हैं, ठीक है, कांच का गिलास है, इससे टेस्ट करेंगे, अट्रैक्ट हो रहा है, नहीं, तो नो कर दिया हमने। पेंसिल की बात कर लें तो ये आपकी वुड की, लकड़ी की बनी होती है, ये भी अट्रैक्ट करेगी, नहीं करेगी। की ले लेते हैं चाबी, ये आपकी आयरन की बनी होती है, लोहे की, ये अट्रैक्ट होगी, यस बिल्कुल। रबर बॉल हो गई, ये आपकी रबर की होती है, ये अट्रैक्ट नहीं होगी, magnet से नहीं चिपकेगी। कॉइन की बात कर लें तो ये आपका आयरन का होता है। वैसे अलग-अलग टाइप के कॉइन होते हैं, जैसे आप टू रुपी कॉइन की हम बात कर लें तो ये आपका स्टील का होता है। आप कहोगे स्टील क्या होती है, लोहे में थोड़ा सा कार्बन मिला देते हैं तो आपकी स्टील बनती है। अभी आपने डिटेल इतना नहीं पढ़ा इसीलिए हम आयरन ही लिख रहे हैं, वरना स्टील लिखते।
तो कॉइन अट्रैक्ट होगा, यस होगा। इसी तरह हम नेल की बात कर लें तो ये आपकी आयरन की होती है, लोहे की कील होती है और ये भी आपकी अट्रैक्ट करेगी। तो इस टेबल को आप चाहे जितना बड़ा कर सकते हो, जिस इस ऑब्जेक्ट से आप टेस्ट करोगे वो सारा यहाँ नोट डाउन कर सकते हो। अब आप ये बताओ कि क्या कोई ऐसा मटेरियल है जो कि कॉमन है उन सारे ऑब्जेक्ट में that were attracted by magnet. Magnet से जो ऑब्जेक्ट अट्रैक्ट हुए यानी magnet पे चिपक गए, उनका मटेरियल चेक करो कि क्या उन सब का मटेरियल सेम था। चलिए देखते हैं। हमने देखा आयरन बॉल चिपक गई और ये किसकी बनी थी, आयरन की बनी थी। स्केल नहीं चिपकी, शू नहीं चिपका, टम्बलर, पेंसिल। फिर की की बात कर लें तो की भी क्या करी, अट्रैक्ट कर गई और ये आयरन की बनी थी। रबर बॉल अट्रैक्ट नहीं करी, कॉइन अट्रैक्ट कर गया यस, और ये आयरन का बना था। नेल की बात कर लें, ये भी अट्रैक्ट कर गया और ये आयरन का बना था। तो आप देखोगे सारे वो ऑब्जेक्ट जो अट्रैक्ट हुए वो आयरन के बने थे, लोहे के बने थे। इससे क्या बात समझ में आई कि कौन सा ऑब्जेक्ट है ये मैटर नहीं करता, बल्कि वो किस चीज से बना है। तो यहाँ समझ में आया कि जो लोहे की चीज है magnet उसको अट्रैक्ट करेगा। अब उससे कुछ भी बना लो, चाहे एक बॉल बना लो, की बना लो, कॉइन बना लो, नेल बना लो, मटेरियल हम देखेंगे कि वो किस चीज से बना है। लोहे से बना है तो magnet उसको अट्रैक्ट करेगा। तो ये बात हमको समझ में आई कि जो magnet है वो अट्रैक्ट करते हैं कुछ खास तरीके के मटेरियल्स को, और वहीं कुछ ऐसे भी मटेरियल होते हैं जो कि magnet के द्वारा अट्रैक्ट नहीं किए जाते। तो ऐसे मटेरियल जो कि अट्रैक्टेड होते हैं magnet की तरफ, magnet से चिपक जाते हैं, magnet उनको खींच लेता है, या हम कह सकते हैं magnet की तरफ वो खींचे हुए चले जाते हैं, तो ऐसे मटेरियल को हम MAGNETIC मटेरियल कहते हैं। अब इसके एग्जाम्पल की बात कर लें तो आयरन, निकल और कोबाल्ट, ये वो मटेरियल हैं जो magnet की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। अब निकल और कोबाल्ट की जो चीज़ें हैं वो हमारे आसपास इतनी नहीं होती, अगर होंगी भी तो आपको पता भी नहीं होगा कि वो किस चीज़ की बनी है। इसीलिए जो हमने टेबल बनाया था उसके अंदर निकल और कोबाल्ट से बनी हुई चीज़ें नहीं थी, हमको सारी आयरन वाली चीज़ें मिली थी। लेकिन ये याद रखना कि जो magnet है वो सिर्फ लोहे को अपनी तरफ नहीं खींचता, यह सिर्फ आयरन ही ऐसा मटेरियल नहीं है जो magnet की तरफ अट्रैक्ट होता है, खींचा हुआ जाता है। निकल और कोबाल्ट भी हैं जो magnet से अट्रैक्ट होते हैं। वहीं ऐसे मटेरियल जो कि magnet की तरफ अट्रैक्ट नहीं होते उन्हें हम नॉन MAGNETIC कहते हैं। जैसे वुड हो गया, प्लास्टिक हो गया, लेदर हो गया, ग्लास हो गया। तो कह रहा कौन सा मटेरियल है जो कि नॉन MAGNETIC है, तो जो अट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं उनको आप लिख सकते हो। मैंने आपको बता ही दिया कौन कौन से हैं। अब एक सवाल आपके सामने आता है, इस सॉइल अ MAGNETIC और नॉन MAGNETIC मटेरियल? क्या जो सॉइल है वो MAGNETIC है या नॉन MAGNETIC मटेरियल है? क्या मिट्टी magnet की तरफ अट्रैक्ट होती है, चिपकती है कि नहीं होती? अब इसको देखेंगे, उससे पहले बूझो की हम बात कर लेते हैं। बूझो के पास आपके लिए एक सवाल है। कोई पूछता है एक टेलर है जो कि बटन वगैरह सिल रहा था शर्ट की, और उसकी जो निडल है वो स्लिप करके उसके हाथ से गिर जाती है ज़मीन पे। क्या आप उस टेलर की मदद कर सकते हो उसकी निडल ढूंढने में? तो हाँ, अगर उसके पास एक magnet होगा और अच्छा खासा पावरफुल magnet होना चाहिए, तो वो क्या करेगा, ज़मीन के आसपास उस magnet को घुमाएगा, बिल्कुल ज़मीन से करीब करीब। तो निडल जहां पर भी होगी, अगर उसके पास से जब magnet जाएगा तो उस पर चिपक जाएगी। तो magnet का यूज़ करके हम उस टेलर की हेल्प कर सकते हैं। तो हाँ, सॉइल की बात हो रही थी, अब चलिए इसको टेस्ट करते हैं। Activity 3, rub a magnet in sand और सॉइल। आपको एक magnet लेना है, उसको सैंड यानी बालू में या मिट्टी में रब करना है, यानी इसे रगड़ना है। तो रब करने के बाद magnet को बाहर निकाल लो। क्या कुछ पार्टिकल हैं सैंड या सॉइल के जो कि magnet से चिपके हुए हैं? तो आपको कुछ चीज़ें चिपकी हुई दिखेंगी। अब आपको क्या करना है, धीरे से उस magnet को शेक कर लो ताकि जो सैंड या सॉइल के पार्टिकल उस पर लगे हुए हैं वो गिर जाए। क्या अभी भी कुछ पार्टिकल हैं जो कि magnet पे चिपके हुए हैं? तो आप देखोगे झाड़ने के बाद यानी शेक करने के बाद भी कुछ पार्टिकल ऐसे हैं, कुछ छोटे छोटे टुकड़े हैं, वो magnet से चिपके हुए हैं। तो वो जो छोटे छोटे टुकड़े magnet से चिपके हुए हैं वो आपके आयरन पीसेस हो सकती हैं, छोटे छोटे लोहे के टुकड़े हो सकते हैं, जिसे हम iron filings कहते हैं। यानी iron filings क्या होता है, लोहे के बहुत छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, जिसे पाउडर फॉर्म कह सकते हो। तो ये जो iron filings थी वो सॉइल के अंदर रही होंगी। जब हमने magnet उस पर रब किया तो उस magnet ने सॉइल में से जो iron filings थी उसको पिक कर लिया। तो इस तरीके के एक्टिविटी से हम ये पता कर सकते हैं कि जो सॉइल या सैंड है किसी भी जगह की, वो आयरन के पार्टिकल कंटेन करती है कि नहीं, यानी सॉइल या सैंड के अंदर लोहे के टुकड़े हैं कि नहीं है। वैसे तो बहुत छोटे छोटे होते हैं, आपको दिखेगा नहीं, और दिख भी जाएगा तो आप कैसे पता करोगे कि लोहे के टुकड़े हैं या किसी और चीज़ के टुकड़े हैं। Magnet से ही हमको आइडिया लगेगा, अगर वो magnet चिपक जा रहे हैं इसका मतलब वो लोहे के टुकड़े हैं। अब आप कहोगे आयरन और कोबाल्ट भी हो सकता है। तो ये चीज़ें इतनी आम तौर से नहीं पाई जाती, इसीलिए इनके होने की चांस बहुत कम है। हो भी सकता है, लेकिन ज़्यादातर ये चांस है कि वो लोहे के ही टुकड़े हों। अब इस एक्टिविटी को अपने घर के पास करना है या स्कूल के पास या वो जगह जहां आप छुट्टियों में जाते हो, तो एक magnet आपको खरीद लेना है और जहां पर भी जाओ वहां पर अगर सैंड है या सॉइल है तो उसमें रब करके देखो। तो इससे आपको ये पता चलेगा कि कहाँ पर सॉइल या सैंड के अंदर iron filings यानी लोहे के छोटे छोटे टुकड़े प्रेजेंट हैं कि नहीं है, कहाँ कम है कहाँ ज़्यादा है। अब अपने ऑब्जर्वेशन को आपको कंपेयर करना है। किससे कंपेयर करना है? जो आपका magnet है उससे iron filings जो चिपकी हुई है, आप ये देखो कि क्या इनमें से किसी तरह से दिखती हैं, यानी जो iron filings आपके magnet से चिपकी हैं वो ए वाली फिगर की तरह दिख रही हैं, बी की तरह या सी की तरह। अब ये फिगर्स क्या है इसको थोड़ा सा देखते हैं। ए वाली क्या है, मैनी iron filings, यानी इस तरह से ढेर सारी अगर आपको iron filings magnet से चिपकी हुई दिखें तब आप कहोगे कि इस जगह पर जो सॉइल या सैंड है उसके अंदर मैनी iron filings हैं। बी वाले में फ्यू iron filings की थोड़ी सी देखो थोड़ा थोड़ा इधर यहाँ चिपकी हुई है तो आप कहोगे कि फ्यू iron filings हैं। सी वाली फिगर में क्या है, no iron filing sticking to it, यानी अपने सैंड या सॉइल में रब किया और कोई भी iron filings आपके जो magnet है उस पर नहीं चिपकी, तो इसका मतलब इस सैंड या सॉइल के अंदर iron filings नहीं है। तो जैसा भी आपको देखने को मिले ए बी सी वाली फिगर से कंपेयर करके और फिर आपको इसको नोट डाउन करना है। तो ये टेबल आपका 10.2 है, magnet rubbed in sand how many iron filings. तो इसमें पहले कॉलम के अंदर है नेम ऑफ लोकेशन, यानी कहाँ पर आप ये टेस्ट कर रहे हो, किसी कॉलोनी के अंदर कोई या टाउन है या सिटी है या विलेज है, तो उसका आपको नाम लिख देना है। तो जैसे आप किसी शहर से रहते हो तो उस शहर का नाम लिख देना कि इस शहर के अंदर मैंने टेस्ट किया और मुझे ये मिला। किसी पर्टिकुलर लोकेशन भी लगा सकते हो कि घर के पास मैंने टेस्ट किया तो ये मिला, स्कूल के पास ये मिला, मैं विलेज गया था अपने गांव गया था वहाँ ये मिला। ठीक है, तो इसी हिसाब से हम भर देते हैं। तो एक लोकेशन नियर होम, यानी घर के पास जो हमारे सॉइल थी, मिट्टी थी, वहाँ पर आपने टेस्ट किया तो आपको क्या मिला। जैसे जो मुझे मिला मैं बता देता हूँ कि मेरे घर के पास जो मिट्टी थी वहाँ पर मुझे मैनी, बस आपको इसी में आंसर देना है, मैनी है, वेरी फ्यू है या नन है। ज़्यादा iron filings मिली या बहुत थोड़ी सी मिली या बिल्कुल नहीं मिली। तो घर के पास तो मुझे बहुत सारी iron filings मिली। इसी तरह मैंने अपने स्कूल के पास जब देखा तो वहाँ पर जो मिट्टी थी उसमें वेरी फ्यू, बहुत थोड़े से iron filings मिले। फिर मैं अपने विलेज गया, अपने गांव गया, वहाँ पर जो मिट्टी थी उसमें मैं इसी तरह से magnet को रब किया तो कोई भी iron filings उस पर नहीं चिपकी। इसका मतलब वहाँ पर क्या लिखेंगे हम, नन। तो इस तरीके से आपको चाहे ये वाला नोट डाउन कर लो या अपने हिसाब से आपने जो टेस्ट किया है वो नोट डाउन कर सकते हो। तो अगर आप ये टेबल भर के पहेली और बूझो को सेंड करोगे तो वो कंपेयर करेंगे amount of iron filings found in soil from different parts of the country. तो जैसे आप अपने शहर का पूरा लिख सकते हो कि मैं इस शहर में रहता हूँ और यहाँ पर मैंने टेस्ट किया तो मुझे ये मिला। तो ये चीज़ जब पहेली और बूझो को भेजोगे तो पूरे देश से लोग उनके पास भेजेंगे, तो उनके पास पूरा डाटा आ जाएगा कि कहाँ पर iron filings ज़्यादा मिलती हैं, कहाँ पर कम मिलती हैं। तो वो आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर भी कर सकते हैं। 10.2 poles of magnet. Magnet के पोल्स क्या होते हैं? हमने ये चीज़ ऑब्जर्व करी थी कि जो आपकी iron filings होती हैं, छोटे छोटे लोहे के जो टुकड़े होते हैं, अगर वो प्रेजेंट हो तो वो magnet से चिपक जाते हैं जब उसे हम सॉइल में रब करते हैं। क्या आपने कोई चीज़ स्पेशल ऑब्जर्व की थी कि किस तरीके से जो iron filings हैं वो magnet से चिपक रही हैं? तो ये जो iron filings हैं जब magnet पे स्टिक करती हैं, magnet पे चिपकती हैं, तो एक खास पैटर्न बनाती है। वो पैटर्न क्या है? एक्टिविटीज समझते हैं। एक्टिविटी 4, एक पेपर की शीट लो और कुछ iron filings को शीट ऑफ पेपर पे फैला दो। अब एक बार magnet को उस शीट पे रख दो। आपको क्या ऑब्जर्व होगा? क्या जो iron filings हैं वो पूरे magnet पे चिपक रही हैं? तो आप ऑब्जर्व करोगे कि हाँ, पूरे magnet पे चिपक रही हैं, magnet के हर जगह पर वो चिपक रही हैं। क्या आप ये ऑब्जर्व करोगे कि magnet के कुछ पार्ट पे iron filing ज़्यादा अट्रैक्ट हो रही हैं दूसरे पार्ट के कंपैरिजन में? जैसा कि आप नीचे फिगर में देख सकते हो कि magnet के जो दोनों एंड्स हैं, यहाँ यहाँ किनारे और इस तरफ भी देख लो, यहाँ पर iron filings ज़्यादा चिपक रही हैं। इधर इधर भी चिपकी हैं लेकिन हल्का हल्का, ज़्यादातर इसके दोनों एंड्स पे चिपक रही हैं। तो ये चीज़ आपको ऑब्जर्व होगी। अब इन iron filings को आप रिमूव कर दो जो कि magnet से चिपकी है, और इस एक्टिविटी को फिर से रिपीट करो कि हो सकता है बाई चांस वो किनारे भी चिपक गई हो। एक बार फिर से करके देखते हैं, क्या कोई चेंज आपको ऑब्जर्व हुआ पैटर्न में, जिस तरह से जो iron filing से अट्रैक्ट होती है magnet के अलग अलग पार्ट से? तो इसका आंसर होगा नो, कोई भी हमको पैटर्न में चेंज देखने को नहीं मिलेगा। यानी जैसे पहले हमारा था कि दोनों एंड्स पे iron filing ज़्यादा चिपक रही थी, बाकी हिस्से पे कम, उसी तरह से फिर होगा। और जितनी बार भी आप करोगे आपको यही चीज़ देखने को मिलेगा। अब इस एक्टिविटी को आप पिंस या आयरन नेल्स की मदद से भी कर सकते हो। अगर आपके पास iron filings नहीं है तो ये भी यूज़ कर सकते हो। और बार magnet के अलावा दूसरे शेप के magnet भी आप यूज़ कर सकते हो। तो वहाँ पर भी आप देखोगे, जैसे आपने बार magnet लिया और पिंस ले ली, तो पिंस उसके दोनों एंड्स पे ज़्यादा चिपकेंगी और बाकी हिस्से पे कम। अब आपको एक डायग्राम ड्रॉ करना है और शो करना है कि जो iron filings हैं वो magnet से किस तरह से चिपक रही हैं। तो चलिए मैं इसको ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ किस तरह से आपको ड्रॉ करना है। तो इस तरह से मैंने magnet बना दिया। अब iron filings को भी हम बना देते हैं, जो इसके एंड्स है वहाँ पर ये ज़्यादा स्टिक करेंगी। तो ये इस तरह से हमारी फिगर बन गई।
आगे क्या कह रहा है कि आपकी जो ड्राइंग है क्या वो सिमिलर है जैसा कि फिगर 10.6 ए में बना हुआ है। तो ये देखो ए वाली फिगर इसी तरह तो हमारा है, इसी तरह तो हमने magnet बनाया है, दोनों एंड में इस तरह से iron filings चिपकी हुई है। तो इसका आंसर हो जाएगा यस, ऐसे ही हमको देखने को मिला है। तो यहाँ पर हमको ये पता चला कि जो iron filings हैं वो अट्रैक्ट होती हैं ज़्यादा towards the region close to two ends of the bar magnet. यानी हमने बार magnet ले लिया, इसके दोनों जो किनारे हैं उसके आसपास iron filings ज़्यादा अट्रैक्ट होती हैं। तो जो पोल्स होते हैं magnet के वो इन्हीं एंड्स के करीब होते हैं। यानी जैसे मैंने ये magnet बनाया, ये बार magnet आपका है, तो आपके पोल्स यहाँ इसी किनारे पे होंगे। अब आप कहोगे पोल्स क्या होते हैं, तो देखो magnet के वो हिस्से जहां पर अट्रैक्शन की जो पावर है वो ज़्यादा होती है, उन्हीं को हमने पोल नाम दे दिया। अब ये जो पोल होते हैं वो magnet में दो होते हैं, एक आपका नॉर्थ होता है, दूसरा साउथ होता है। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में। अब ट्राई करो कुछ और मैग्नेट्स आप अलग-अलग शेप के क्लासरूम के अंदर ले आओ और चेक करो उनके पोल्स की लोकेशन। कैसे चेक करोगे? वही iron filings का यूज़ करके, जहां ज़्यादा अट्रैक्ट हो रही होंगी वही उसके पोल होंगे। तो इस तरह से चेक करने के बाद क्या आप मार्क कर सकते हो पोल्स की लोकेशन को, जो अलग-अलग तरीके के हमारे magnet हैं। फिगर 10.4 में जो हमने देखा था, ये वाली जो हमारी फिगर थी, इसके अंदर देखो अलग-अलग टाइप के मैग्नेट्स हैं। अब इनके पोल्स आप बताओ, तो यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ। जैसे आपका ये बार magnet है तो एक पोल इधर होगा और एक पोल आपका इधर होगा। सिलेंड्रिकल magnet है, एक पोल यहाँ होगा, एक पोल यहाँ होगा। हॉर्स शू है, एक इधर होगा, एक इधर होगा। बॉल एंडेड है, एक इधर होगा, एक इधर होगा। अब कौन सा नॉर्थ है कौन सा साउथ है वो हमको टेस्ट करना पड़ेगा। तो अगले टॉपिक में हम वही वाला डिस्कस करने जा रहे हैं कि कैसे पता करेंगे कि इन दोनों में नॉर्थ वाला कौन सा है, साउथ वाला कौन सा है। 10.3 finding directions. तो magnet की हेल्प से हम डायरेक्शन फाइंड करेंगे, कौन सा नॉर्थ है कौन सा साउथ है, ईस्ट किधर है वेस्ट किधर है। Magnet के बारे में लोग बहुत पहले से जानते थे, यानी एंशिएंट टाइम में, प्राचीन ज़माने से जानते थे। बहुत सी प्रॉपर्टी भी magnet की उनको मालूम थी। आपने इंटरेस्टिंग स्टोरीज पढ़ी होगी magnet के बारे में, जैसे कि एक स्टोरी थी about an emperor in China. एक एम्परर था चाइना में, यानी एक महाराज कह सकते हो, सम्राट चाइना में, उसका नाम हुआंग टी था। ऐसा कहा जाता है कि उसके पास एक चैरियट था, यानी एक रथ था, और उस रथ पे एक लेडी का स्टैचू लगा था जो कि रोटेट कर सकता था किसी भी डायरेक्शन में। यहाँ फिगर 10.8 में देख सकते हो कि ऐसे इसका चैरियट था, रथ था, और ये ऊपर इस तरह से स्टैचू लगा था। ये स्टैचू घूम सकता था। It had an extended arm, उसने एक हाथ को एक्सटेंड किया था, फैलाया हुआ था। यहाँ आप देख सकते हो ये इसका हाथ जो है ये ऐसे स्ट्रेट है, बाहर की तरफ निकला हुआ है, जैसे वो रास्ता दिखा रही हो कि हाँ इधर जाना है। अब इस स्टैचू की एक इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी थी। क्या प्रॉपर्टी थी? It would rest in such a position that its extended arm always point towards south. Statue घूम सकता था, लेकिन उसको कितना भी घुमा लो, जब वो रेस्ट पे आता था स्टैचू, जब रुकता था, तो वो जो हाथ है वो हमेशा साउथ की तरफ पॉइंट कर रहा होता था। यानी ये जो हाथ डायरेक्शन दिखा रहा है इधर साउथ है, तो अगर मान लो घोड़ा इधर गया या उधर गया तो उसी हिसाब से ये जो स्टैचू है ये भी घूम जाता था और ये हमेशा इसका हाथ साउथ की तरफ होता था। तो इस एक्सटेंडेड आर्म की तरफ देखकर जो एम्परर था वो लोकेट कर पाता था डायरेक्शन। अगर मान लो वो किसी नई जगह पर गया तो उसको पता होता था कि हाँ किस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं। जैसे मान लो इधर हाथ दिखा रही है तो ये तो साउथ है, मालूम था। तो अगर मान लो इसी डायरेक्शन में गई है तो वापस इसी डायरेक्शन में उल्टा आना पड़ेगा। तो इससे डायरेक्शन का उसको आइडिया लग जाता था किधर हम गए हैं और कैसे वापस आना है। तो चलिए हम भी ऐसा कुछ डायरेक्शन फाइंडर बना लेते हैं जिससे हमको भी डायरेक्शन पता चल जाए कि किधर साउथ है किधर नॉर्थ है। उसके लिए हमको एक्टिविटी करनी पड़ेगी, एक्टिविटी 5। तो चलिए हम कर लेते हैं।
आपको एक बार MAGNET ले लेना है और उसके एक एंड पे कोई मार्क लगा देना है, चाहे इस साइड लगा दो या इस साइड लगा दो। अब क्योंकि मेरे जो MAGNET है इसमें मार्किंग पहले से ही है, यानी यहाँ पर देखो ये नॉर्थ और साउथ ये बना हुआ है, तो मुझे मार्किंग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके MAGNET कुछ नहीं बना तो एक साइड आपको किसी भी साइड निशान लगा देना है। फिर इसके बिल्कुल बीचों बीच से आपको एक धागा बांध लेना है और किसी स्टैंड से इसको लटका देना है
कुछ इस तरह से। ध्यान रहे आपका जो MAGNET है वो फ्रीली रोटेट कर सके, यानी आराम से पूरी तरह से घूम सके। अब आपको वेट करना है इसके रेस्ट पे आने का, यानी रुकने का। तो ये देखो हमारा MAGNET रुक चुका है। अब आपको क्या करना है, ऊपर से इसको देखो
तो अब इसके दोनों किनारे कहाँ पर आ रहे हैं वहाँ पर आपको मार्किंग कर लेनी है। यानी नीचे जैसे मैंने यहाँ पेपर लगाया है तो एक इसका एंड यहाँ आ रहा है इस तरफ और दूसरा ये इधर आ रहा है, ठीक है। ये दो पॉइंट हमने मार्क कर लिए। अब इस लाइन को हम ऐसे ज्वाइन कर देते हैं। इससे ये पता चल रहा है कि इस लाइन के अलोंग ये MAGNET आके रुक रहा है। जैसे मैं और थोड़ा पीछे से इसको दिखाऊं तो ये MAGNET इस लाइन के अलोंग आके रुक रहा है। अब हम क्या करेंगे, इस MAGNET को थोड़ा सा पुश करेंगे, यानी इसको हिलाएंगे, हो सकता है किसी और डायरेक्शन में जाके रुक जाए। तो ये इसको मैंने इस तरह से पुश कर दिया। अब थोड़ी देर बाद देखते हैं ये किस डायरेक्शन में रुकता है। हो सकता है कि ये ऐसे ऐसे रुक जाए। आप देख सकते हो फिर से ये इसी लाइन के अलोंग आके रुक रहा है, यानी इसे हम रोटेट भी करा रहे हैं लेकिन फिर भी ये ऐसे ही इसी डायरेक्शन में रुक रहा है। चलो मैं आपको लाइव इसको घुमा के दिखाता हूँ कि जैसे हम इसको यहाँ पर ऐसे इसको सीधा रखने की कोशिश करें कि ये ऐसे इस पोजीशन में रहे तो देखो क्या होगा, घूम के ये वापस इसी तरह से आ जा रहा है, ठीक है। और अगर ऐसे इसको रोकें तो ये ऐसे ही रहेगा, यानी हर हाल में ये इसी तरह से रह रहा है।
तो यहाँ आप समझ गए हो कि जो MAGNET है वो हमेशा जब रुकेगा वो एक सेम डायरेक्शन में ही आके रुकेगा। तो अब क्या गेस कर सकते हो कि जो मिस्ट्री थी, जो राज था, जो चाइना के एम्परर के चैरियट पे स्टैचू लगा था, उसके रथ पे जो स्टैचू लगा था, उसके पीछे का राज आप समझ गए होंगे कि वहाँ पर क्या होगा, MAGNET लगा होगा उस स्टैचू में, और जो आपका MAGNET है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन के अंदर रुकता है। जो उसका हाथ बाहर निकला है वो साउथ की तरफ होगा, इसीलिए कितना भी इधर उधर चले जाओ वो हमेशा साउथ की तरफ ही दिखाएगा। अच्छा, ये जो एक्टिविटी है, यानी MAGNET को हमने धागे से बांध के लटकाया था, तो MAGNET की जगह आप आयरन बार ले लो, प्लास्टिक या वुडन स्केल ले लो और फिर ट्राई करो, तो क्या ये भी किसी खास डायरेक्शन में रुकता है? तो आप करोगे तो देखोगे कि नहीं, ये किसी भी डायरेक्शन में रुक सकता है। इसका मतलब ये जो प्रॉपर्टी है ये MAGNET की प्रॉपर्टी है। हर चीज़ ऐसा नहीं कि नॉर्थ साउथ में रुकेगी, सिर्फ MAGNET ही नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रुकेगा। अब कोई हल्का ऑब्जेक्ट ना लेना इस एक्टिविटी के लिए, क्योंकि हल्का ऑब्जेक्ट आसानी से रुकेगा नहीं, वो थोड़ा थोड़ा घूमता रहेगा। और आपको ये एक्टिविटी अवॉइड करनी है उस जगह पर where there are currents of air, यानी जहाँ हवा चल रही हो। अगर रूम में भी कर रहे हो तो पंखा आपको नहीं चलाना है, क्योंकि हवा होगी तो ये MAGNET आपका घूमने लगेगा, या जिस ऑब्जेक्ट से भी आप कर रहे हो वो घूमने लगेगा। तो बिल्कुल हवा ना हो तभी आपको पता चलेगा, तभी वो रुकेगा आके। क्या और भी जो मटेरियल है वो भी रेस्ट पे आते हैं उसी सेम डायरेक्शन में? तो जैसे मैंने आपको बताया कि नहीं, सिर्फ magnet की ही प्रॉपर्टी है कि वही नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रुकता है, बाकी और जो ऑब्जेक्ट आप लटकाओगे वो किसी भी डायरेक्शन में रुक सकता है। तो हमें ये पता चला कि जो फ्रीली सस्पेंडेड बार magnet होता है वो हमेशा रुकता है एक पार्टिकुलर डायरेक्शन। वो डायरेक्शन कौन सा है? North south direction. Freely suspended का मतलब ऐसे ही आपने लटका दिया, उसको पकड़े नहीं हो, किसी तरीके से उस पर फोर्स नहीं लगा रहे हो, घुमा वगैरह नहीं रहे हो, भाई ऐसे लटका के आपने छोड़ दिया, इसी को कहते हैं फ्रीली सस्पेंड कर देना, बस लटका दिया ऐसे, तो magnet नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आके रुकेगा। अब सवाल यही उठता है कि नॉर्थ कौन सा है, साउथ कौन सा है, ये हम कैसे पता करेंगे? तो चलिए वो देखते हैं।
तो ये तो हमको पता चल गया कि ये जो magnet है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आके रुकेगा। अब यहाँ पर तो मार्क है, लेकिन आपके magnet पे अगर मान लो मार्किंग नहीं है तो आप कैसे पता करोगे कि ये वाला किनारा नॉर्थ है या ये वाला है? इतना तो मालूम है कि एक किनारा नॉर्थ है, एक साउथ है, कौन वाला नॉर्थ है कौन सा साउथ है ये हमको नहीं पता। तो उस केस में हम कैसे पता करेंगे? तो हम इस तरह से पता करेंगे कि ये देखो कि सनराइज आपका किस डायरेक्शन में होता है, सूरज किस तरफ निकलता है। जैसे मैं अपने यहाँ बात करूं तो इस डायरेक्शन में मेरे यहाँ सनराइज होता है, सूरज निकलता है। तो सनराइज का जो डायरेक्शन है वो आपका ईस्ट होता है, यानी ये जो डायरेक्शन है वो ईस्ट है। इससे हम लेफ्ट चलेंगे, यानी इस साइड से इसका लेफ्ट तो ये होगा ना। मैं अगर वीडियो को उल्टा करूं तो अब देखो ये डायरेक्शन आपका लेफ्ट है, इस तरफ ये लेफ्ट होगा। तो जिधर सूरज निकलता है इस डायरेक्शन से, इसके लेफ्ट वाला जो डायरेक्शन होगा, यानी ये वाला डायरेक्शन, ये आपका नॉर्थ होगा। तो यहाँ magnet में देख सकते हो ये जो डायरेक्शन है, ये वाला जो किनारा है ये नॉर्थ है, और इस तरफ वाला जो डायरेक्शन होगा वो आपका साउथ होगा। तो इस तरीके से आप नॉर्थ और साउथ पता कर सकते हो।
तो आपने देख लिया जो सनराइज होता है वो डायरेक्शन आपका ईस्ट होता है, सूरज किधर से निकल रहा है। तो जब ये एक्सपेरिमेंट करना तो ईस्ट की तरफ अपना फेस कर लेना, यानी जिस डायरेक्शन में सूरज निकलता है, सूरज निकल रहा है जिस तरफ, उस तरफ मुंह कर लेना है। तो आपका जो लेफ्ट साइड है वो नॉर्थ होगा। तो ये जो सन का यूज़ करके हम डायरेक्शन फाइंड कर रहे हैं ना, ये बहुत एग्जैक्ट नहीं होता कि हाँ बिल्कुल हमको एग्जैक्ट नॉर्थ पता चल जाएगा या एग्जैक्ट साउथ पता चल जाएगा कि बिल्कुल इसी डायरेक्शन में इधर ही साउथ है। थोड़ा डायरेक्शन इधर उधर हो सकता है। जैसे मान लो एग्जैक्टली नॉर्थ इधर है तो एक्सपेरिमेंट में आपको हो सकता है इधर नॉर्थ दिखाए या इधर दिखाए, ठीक है, थोड़ा सा इधर उधर होगा, ऐसा नहीं कि इधर दिखाने लगे। तो एक मोटा मोटा आइडिया आपको लग जाएगा कि हाँ नॉर्थ किधर है। लेकिन आपकी ये हेल्प करेगा कि नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन को फाइंड करना। आपने जो लाइन पेपर पे ड्रॉ की थी ना, उसमें आप मार्क कर सकते हो कि नॉर्थ किधर है, साउथ किधर है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो कि कौन सा एंड magnet का वो नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रहा है और कौन सा साउथ की तरफ पॉइंट कर रहा है। तो magnet का वो एंड जो कि नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रहा है उसे हम क्या कहते हैं, नॉर्थ सीकिंग एंड, या इसी को हम शॉर्ट में नॉर्थ पोल कहते हैं। और दूसरा एंड जो है जो कि साउथ की तरफ पॉइंट कर रहा है उसे हम क्या कहते हैं, साउथ सीकिंग एंड या साउथ पोल कहते हैं magnet का। तो अगर मैं ऐसे रफ सा magnet बनाऊं तो ये आपका ऐसे नॉर्थ है और ये साउथ है, तो इसको क्या कहेंगे हम, नॉर्थ सीकिंग एंड या फिर नॉर्थ पोल। इसी तरह से इस वाले को साउथ सीकिंग पोल या साउथ पोल कहेंगे। अब पहेली ये पूछ रही है in which direction is the main gate of your school situated from your classroom. तो आपके क्लासरूम से आपके स्कूल का जो मेन गेट है वो किस डायरेक्शन में सिचुएटेड है।
यानी मान लो आपका ये क्लासरूम है और इधर आपका ये मेन गेट है, तो क्लासरूम से इस तरफ है, तो ये तरफ कौन सा डायरेक्शन है ये आप पता कर सकते हो। वही काम करना है आपको, Magnet को लटका देना है तो आपको नॉर्थ साउथ का डायरेक्शन पता चल जाएगा। जैसे मान लो आपने Magnet को लटकाया और इस तरह से आके Magnet रुका। अब ये पता कर लो नॉर्थ किधर है, साउथ किधर है। अगर सन इधर से राइज कर रहा है तो इधर फेस करके आप खड़े होगे तो आपका ये वाला हिस्सा लेफ्ट होगा, यानी ये आपका नॉर्थ होगा, और ये हिस्सा क्या होगा, साउथ होगा, यानी ये जो डायरेक्शन है वो साउथ है। तो आप कह सकते हो कि क्लासरूम से जो मेन गेट है वो साउथ की तरफ है। अच्छा, मेन गेट से आपका क्लासरूम किधर है ये पूछ लिया जाए तो फिर गेट से बताएंगे कि गेट से क्लासरूम इस तरफ है, यानी नॉर्थ की तरफ। तो क्लासरूम से देखें तो गेट हमको साउथ की तरफ दिखेगा और गेट से क्लासरूम देखें तो हमको क्लासरूम नॉर्थ की तरफ दिखेगा। हर Magnet के दो पोल होते हैं, कैसा भी उनका शेप हो। तो आमतौर से नॉर्थ को हम एन लिखते हैं, साउथ को एस लिखते हैं। ठीक है, Magnet पे आपको एन और एस जो दिख रहा था वो नॉर्थ और साउथ पोल है। अब ये जो प्रॉपर्टी है Magnet की वो बहुत ज़्यादा यूजफुल है हमारे लिए। सदियों से जो ट्रैवलर हैं वो इस Magnet की प्रॉपर्टी का यूज़ करते हैं डायरेक्शन को फाइंड करने के लिए। ऐसा कहा जाता है कि पुराने ज़माने में जो ट्रैवलर थे, यानी एक जगह से दूसरी जगह जो जाते थे, दूर दूर का सफ़र करते थे, वो डायरेक्शन इसी तरह से फाइंड करते थे कि एक नेचुरल Magnet लिया, उसको सस्पेंड कर दिया, यानी उसको लटका दिया थ्रेड से और डायरेक्शन पता कर लिया। तो वो उसको अपने साथ हमेशा कैरी करते थे, एक धागा रखे रहते थे, वो Magnet रखे रहते थे, जहाँ वो डायरेक्शन देखना होता था वैसे लटका के देख लेते थे। फिर धीरे धीरे ऐसे टाइम बीता, डिवाइस को डेवलप कर लिया गया इस Magnet की प्रॉपर्टी पे बेस्ड। इसको हम कंपास कहते हैं। तो कंपास क्या है, एक स्मॉल बॉक्स टाइप का होता है, उसके ऊपर ग्लास का कवर लगा होता है, एक मैग्नेटाइज्ड नीडल होती है, जैसे आप नीचे यहाँ देख सकते हो, तो ये आपकी नीडल होती है और ये ऐसा गोल सा बॉक्स टाइप का रहता है, इसी के अंदर ये लगी होती है नीडल और यहाँ पर मार्किंग की गई होती है, जैसे ई है ना तो ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। अब नॉर्थ और साउथ किधर है क्या आप बता सकते हो? अभी हमने देखा था कि ईस्ट की तरफ अगर हम फेस कर लें, यानी इधर हमारा ये ईस्ट है, यहाँ पर मार्क है, तो इससे अगर हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो हमको नॉर्थ मिलेगा, यानी नॉर्थ हमारा इधर होगा, ये पॉइंट कर रहा है, तो फिर ये क्या होगा, साउथ होगा। इनके बीचों बीच में जो आता है वो साउथ ईस्ट आता है, ठीक है, साउथ और ईस्ट के बीच में। इसी तरह south west, north west, north east, फिर उसके अंदर भी छोटी छोटी डिग्रीज होती हैं जो कि आगे आप पढ़ोगे। तो अभी मेन आप नॉर्थ साउथ ही के बारे में ध्यान रखो। तो ये जो मैग्नेटाइज्ड निडल होती है, यानी ये जो निडल है वो Magnet की तरह से बिहेव करती है, is pivoted inside the box. तो इसको इस तरह से लगाया जाता है कि वो फ्रीली रोटेट कर सके। जैसे आपकी घड़ी की सुई होती है ना, तो वो घूम सकती है, उसी तरह से ये भी होती है कि घूम सके। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो ये देख सकते हो ये हमारा कंपास है, इसमें बीच में आपकी एक निडल लगी हुई है। तो ये निडल आपकी MAGNETIC है, इसका मतलब ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रुकेगी। तो हाँ बिल्कुल आप देख सकते हो ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आकर रुक रही है, जहां पर ये वाला जो रेड वाला पॉइंट है ये नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रहा है, यानी ये डायरेक्शन आपका नॉर्थ है। और ये दूसरा वाला जो एंड है
वो आपका साउथ है। तो कितना भी इसको हम घुमा लें, चलो इसको हम रोटेट कर दें, तो देखो ये भले ही हम घुमा दे रहे हैं, लेकिन ये हमेशा ये नॉर्थ वाला नॉर्थ की तरफ और साउथ वाला साउथ की तरफ ही पॉइंट करेगा। तो आपने देख लिया इस तरह से ये होता है। अब ये जो कंपास होता है इसमें डायल भी होता है, जिसमें डायरेक्शन मार्क होता है, यानी पीछे जो मैंने आपको दिखाया मार्किंग की गई है कौन से डायरेक्शन किधर है। तो जहाँ भी हमको डायरेक्शन पता करना होता है तो वहाँ पर हम कंपास को रख देते हैं। उसकी जो नीडल है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को इंडिकेट करती है जब वो रुकती है, यानी आपने कहीं रखा तो थोड़ा सा वो हिलती डुलती है, फिर एक टाइम आएगा जब रुकेगी तो वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रुकेगी। अगर मान लो इधर उधर डायरेक्शन में उसको घुमा दिया गया तो जो कंपास है वो घूम के नॉर्थ साउथ जो मार्क है वहाँ पर आके ही रुकेगी। अब उस MAGNETIC नीडल में नॉर्थ पोल को आप कैसे पहचानोगे, तो उसको पहचानने के लिए उसको अलग कलर से पेंट कर दिया जाता है। जैसे मैंने आपको दिखाया था ना, तो रेड से उसको उसकी नीडल के कॉर्नर पे मार्क कर दिया गया था। तो इस तरह से जो रेड कलर से मार्किंग होती है तो उससे आप समझ जाओगे कि हाँ ये नॉर्थ वाला है और दूसरा फिर वो साउथ होगा। ठीक है, तो ये पूरी कहानी है। I hope सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। 10.4 मेक योर ओन magnet. तो वो अपने से खुद से एक MAGNET बनाते हैं। वैसे तो बहुत सारे मेथड हैं MAGNET को बनाने के, यहाँ पर जो सबसे आसान वाला मेथड है वो सीख लेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, एक रेक्टेंगुलर पीस ले लेना है आयरन का, यानी लोहे का टुकड़ा ले लेना है। तो रेक्टेंगुलर आयरन पीस ले सकते हो या नीडल ले सकते हो, ठीक है, कोई भी लोहे की चीज़ जैसे नेल वगैरह हो गई वो ले सकते हो। और फिर उसको टेबल पर रख देना है। एक बार MAGNET आपको लेना है और उसके एक पोल को, वो जो आपने आयरन बार लिया था, लोहे का जो टुकड़ा लिया था, उसके एक एज पे रखना है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि रेक्टेंगुलर आयरन पीस ले सकते हो, निडल ले सकते हो, आयरन नेल ले सकते हो, इस तरह बहुत सारी चीज़ें ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं निडल लेकर आपको करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से MAGNET बनाया जाता है।
अब ये मेरे पास एक निडल है, इसको मैग्नेटाइज करना है। तो हम क्या करेंगे, ये जैसे मैंने बार MAGNET ले लिया तो किसी एक पोल से इसके ऊपर रब करेंगे। ध्यान रहे पोल को बदलना नहीं है, एक बार जो पोल आपने सेलेक्ट कर लिया उसी से आपको बार बार रब करना है। जैसे मैं यहाँ नॉर्थ से रब करूँगा तो इसके एक किनारे पे ऐसे हम MAGNET को रखेंगे और ये इस तरह से करेंगे, ठीक है। फिर उठा लेंगे और फिर इसी तरीके से यहाँ से ऐसे रब करेंगे। ध्यान रहे ना पोल बदलना है ना डायरेक्शन बदलना है। जैसे यहाँ इसका जो टिप वाला हिस्सा है इधर से हम पीछे की तरफ रब कर रहे हैं तो ऐसे ही रब करेंगे, यहाँ पहुँच के फिर उठा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर टच कराते हुए ऐसे रब करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको करते जाना है।
तो आप समझ गए किस तरीके से करना है। बिना उठाए बार MAGNET को आपको मूव कराना है। वो जो आयरन बार आपने लिया था या जो भी लोहे की चीज़ ली थी उसकी लेंथ के अलोंग, यानी एक किनारे से उसके ऊपर से टच कराते हुए मूव कराते हुए दूसरे किनारे तक पहुंच जाना है। अब आपको MAGNET को उठा लेना है, यानी एक किनारे से मूव कराते हुए दूसरे किनारे पर पहुंच के फिर उठा लेना है और फिर से उसी तरीके से जैसे मैंने आपको दिखाया उस तरह से करना है। तो उसी सेम डायरेक्शन में आपको मूव कराते जाना है। इस तरीके से आपको 30 से 40 टाइम्स करना है। यहाँ पर देखो इमेज में भी दिया है कि जैसे इस साइड से स्टार्ट करते हुए यहाँ तक ले जाना है, फिर उठा के फिर वापस से इस तरह से करना है। तो 30 से 40 टाइम्स तरह से करने के बाद अब आपको पिन को या कुछ iron filings को इस आयरन बार के करीब ले आओ और चेक करो कि क्या वो Magnet बन गए हैं। कैसे चेक करोगे? अगर जो भी आपने पिन या iron filings ली है उस लोहे के टुकड़े पे चिपकने लगी, इसका मतलब वो लोहे के टुकड़ा जो आयरन बार हमने लिया था वो Magnet बन चुका है। अगर नहीं चिपक रही है तो इसका मतलब नहीं बना है। तो आपको कंटिन्यू रखना है उस प्रोसेस को, यानी थर्टी फोर्टी टाइम्स इस प्रोसेस को आपने कर लिया फिर भी Magnet नहीं बना तो और करते जाओ। बस आपको ये बात ध्यान रखना है कि जो पोल है Magnet का और जो डायरेक्शन है मूवमेंट का वो चेंज नहीं होना चाहिए। यानी नॉर्थ वाला पोल अगर उस पर रब कर रहे हो तो नॉर्थ ही रब करना है पूरे टाइम। ऐसा नहीं कि आप ये सोचो कि चलो नॉर्थ तो बहुत रब कर लिए अब चलो साउथ से कर लेते हैं। नहीं, एक जो पोल स्टार्टिंग में लिया उसी से रब करना है और जो डायरेक्शन है मूवमेंट का वो वही रहना चाहिए। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई भी चीज़ ले सकते हो, जैसे आयरन नेल ले लो, नीडल ले सकते हो या ब्लेड ले सकते हो और उसको Magnet में कन्वर्ट कर सकते हो। तो अब आप जान गए हो किस तरीके से Magnet बनाया जाता है। अब क्या आप अपना कंपास बनाना चाहते हो जिससे डायरेक्शन हम पता कर सके, तो उसके लिए हम एक्टिविटी 6 कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको एक आयरन नीडल को मैग्नेटाइज करना पड़ेगा। मैग्नेटाइज मतलब उसको Magnet बनाना। कोई भी लोहे की चीज़ है उसको जो Magnet बनाते हैं तो हम उसको कहते हैं कि हम इसको मैग्नेटाइज कर रहे हैं। तो इसीलिए मैंने देखो नीडल को मैग्नेटाइज किया था ताकि यहाँ पर हम इसको यूज़ कर सकें। तो बार Magnet का यूज़ करके मैग्नेटाइज कर लेना है नीडल को। अभी जो मैग्नेटाइज नीडल है इसको इंसर्ट करना है, कोई छोटा सा कॉर्क ले सकते हो या फोम ले सकते हो, उसके अंदर इंसर्ट कर देना है। अब वो जो आपने कॉर्क या फोम लिया था उसको वाटर में फ्लोट करने दो। एक बात का ध्यान रखना कि जो नीडल है वो पानी को टच नहीं करना चाहिए। नीडल हवा में रहे और जो फोम या कॉर्क आपने लिया था वो उस पानी पे तैरता हो। बस आपका जो कंपास है वो रेडी हो गया। अब वो काम करना शुरू कर दिया, यानी वो नीडल आपकी मैग्नेटाइज हो गई है, Magnet की तरह से अब बिहेव करेगी। तो किस डायरेक्शन में अपने आप को फिक्स करेगी? जैसा कि हमने पढ़ा है कि नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अपने आप को अलाइन करेगी, फिक्स करेगी। अब आपको डायरेक्शन को नोट करना है, यानी आपका जो कॉर्क है जिसके अंदर आपने नीडल को फिक्स किया है तो वो कॉर्क जब तैर रहा है तो नीडल किस तरह पॉइंट कर रही है, ये डायरेक्शन देख लो। फिर उस कॉर्क को थोड़ा सा रोटेट करा दो, घुमा दो। नीडल फिक्स रहनी चाहिए, नीडल को नहीं निकालना। तो अलग अलग डायरेक्शन में कॉर्क को घुमाओ और नोट करो डायरेक्शन को, in which the needle points when the cork begins to float again without rotating. यानी आपने उस कॉर्क को घुमा दिया, थोड़ी देर घूमेगा, घूम के जब वो रुक जाए या फिर से वो प्रॉपर जैसे तैर रहा था तैरने लगे, तब देखो कि अब किस डायरेक्शन में है। क्या जो नीडल है वो हमेशा एक ही डायरेक्शन में पॉइंट करेगी? यानी जैसे Magnet का हम नहीं करते थे कि घुमा देते थे तो वो उसी डायरेक्शन में आके रुकता था, वही नॉर्थ साउथ में। तो क्या यहाँ पर भी ऐसे होगा? तो बिल्कुल यहाँ पर भी ऐसे होगा, क्योंकि जो नीडल है वो मैग्नेटाइज हो गया, वो Magnet की तरह बिहेव करेगी। यानी कैसे भी आप घुमा लो वो हमेशा आके नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में रुकेगी। 10.5 attraction and repulsion between magnets. तो Magnet के बीच में जो अट्रैक्शन होता है और जो रिपल्शन होता है उसके बारे में बात करेंगे। अब ये अट्रैक्शन और रिपल्शन क्या होता है? अट्रैक्शन तो आप समझ ही रहे हो कि जैसे दो चीज़ हमने ली, उनका करीब आना ये अट्रैक्शन होता है। जब अट्रैक्ट करेंगे तो एक दूसरे के करीब आएंगे। रिपल्शन का मतलब एक दूसरे से दूर भागना, ये अट्रैक्शन का अपोजिट है। तो चलिए एक इंटरेस्टिंग सा गेम खेलते हैं Magnet के साथ। आपको दो छोटी वही टॉय वाली कार ले ली है, बच्चों वाली जो कार होती है, और उसका नाम दे देना है A and B. Place a bar magnet on top of each of the car. तो हर एक कार के ऊपर आपको एक बार Magnet को रख देना है उसकी लेंथ के अलोंग।
अभी दिखाऊंगा मैं किस तरीके से, और उसको रबर बैंड वगैरह से फिक्स कर देना है। ये इस तरीके से बच्चों वाली एक छोटी सी कार ले लो, उसके ऊपर ऐसे Magnet लगा के रबर बैंड से ऐसे बांध दो ताकि ये फिक्स रहे। कार ए के अंदर आपको क्या करना है, जो साउथ पोल है Magnet का उसको फ्रंट में रखना है। तो जैसा कह रहा है कि कार ए के अंदर जो साउथ वाला पोल है वो फ्रंट पे रखना है, यानी ये वाला जो हिस्सा है वो कौन सा होगा, ये साउथ पोल होगा। इसका मतलब ये वाला जो होगा वो नॉर्थ पोल होगा। Place the magnet in opposite direction in car B. Car B में आपको उल्टे डायरेक्शन में Magnet रखना है, यानी बी में फ्रंट में आपका नॉर्थ होना चाहिए, नॉर्थ पोल, और रियर में यानी पीछे साउथ पोल होना चाहिए। कलर से भी आप याद रख सकते हो कि जैसे यहाँ पर जो ब्लू है उससे साउथ पोल को दिखाया गया है और रेड से नॉर्थ पोल को दिखाया गया है। अब दोनों कार को आपको करीब लाना है एक दूसरे से। आपको क्या ऑब्जर्व होगा, क्या जो कार है वो अपनी जगह पर है, यानी दोनों कार को आपने करीब लाया तो क्या आके करीब वैसे ही रुकी हुई है, या जो कार है वो एक दूसरे से दूर भागने लगी, या फिर एक दूसरे से करीब आने लगी और आपस में टकरा गई, क्या चीज़ हुई आपको बताना है। तो इस केस में क्या होगा, जब दोनों कार को करीब लाके छोड़ोगे तो वो दोनों कार एक दूसरे की तरफ भागेंगी और टकरा जाएंगी। तो आपका जो भी ऑब्जर्वेशन है उसको आपको टेबल में रिकॉर्ड कर लेना है। अब यहाँ पर हुआ क्या, ये दोनों कार एक दूसरे की तरफ क्यों भागी, एक दूसरे से दूर क्यों नहीं भागी, इसको समझने के लिए हम बेसिक सा एक Magnet से एक्सपेरिमेंट करते हैं ताकि मैं आपको समझा सकूं कि यहाँ पर हो क्या रहा है।
अब देखो, एक Magnet हमने यहाँ पर ले लिया है और एक यहाँ पर ले लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों Magnet के नॉर्थ को एक दूसरे से करीब लाने की कोशिश करेंगे, देखते हैं क्या होता है। तो ये देखो, इसका नॉर्थ ये है और इसके करीब ले जा रहे हैं तो ये तो दूर भाग रहा है। अब ये चीज़ नोट करते जाओ कि दो नॉर्थ को जब हम करीब ला रहे हैं तो एक दूसरे से वो दूर भाग रहे हैं। अब नॉर्थ और साउथ एक दूसरे से करीब ले आए तो देखो ये चिपक गया। अच्छा, इसको हम उलट देते हैं, अब साउथ इधर हो गया। अब ये साउथ और ये साउथ एक दूसरे से करीब लाएं, देखें क्या होता है। तो देखो ये भी भाग रहा है दूर, यानी दो साउथ एक दूसरे से दूर भागेंगे। अब इस साउथ के करीब हम इस नॉर्थ को ले आते हैं तो ये चिपक गया। तो यहाँ से ही बात समझ में आई कि नॉर्थ और नॉर्थ एक दूसरे से दूर भागेंगे, साउथ और साउथ एक दूसरे से दूर भागेंगे, वहीं नॉर्थ और साउथ एक दूसरे से करीब आएंगे, अट्रैक्ट होंगे। तो यहाँ से आप समझ गए जो लाइक पोल्स हैं, यानी एक जैसे पोल, नॉर्थ और नॉर्थ, साउथ और साउथ, ये रिपेल करेंगे, यानी एक दूसरे से दूर भागेंगे। और जो अनलाइक पोल्स हैं, यानी अलग-अलग जो पोल हैं, नॉर्थ और साउथ, साउथ और नॉर्थ, ये अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे से करीब आएंगे।
तो अब आप समझ गए होंगे कि दोनों कार एक दूसरे से करीब क्यों आ गई, क्योंकि ए वाली कार में सामने की तरफ साउथ पोल था और बी वाले कार में सामने की तरफ नॉर्थ पोल था। तो दोनों अनलाइक पोल हैं, अलग-अलग पोल हैं, तो अनलाइक पोल क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे से करीब आएंगे। इसीलिए करीब ले जाके जब हमने छोड़ा तो वो अपने आप ही एक दूसरे की तरफ खींचे हुए चले गए। तो अलग-अलग पोजीशन में कार को आपको रख के हर केस में टेस्ट करना है कि क्या हो रहा है। तो यही पूरी चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है, तो इसी को हमको टेबल में लिखना है। तो चलिए इस टेबल को हम फिल करते हैं।
Table 10.3 पहले कॉलम में आपको पोजीशन ऑफ कार के बारे में दिया है और दूसरे में how do car move, car किस तरह से मूव कर रही है, मूव टूवर्ड्स यानी एक दूसरे की तरफ जा रही है या एक दूसरे से दूर जा रही है या मूव नहीं कर रही है। भाई अगर कोई भी अट्रैक्शन या रिपल्शन नहीं होगा तो कार मूव नहीं करेंगी, और अगर अट्रैक्शन या रिपल्शन होगा तो मूव करेंगी, या तो एक दूसरे की तरफ या एक दूसरे से दूर। तो ये इमेज के फॉर्म में देखो मैंने यहाँ पर लगा दिया है। अब एक एक करके हम समझेंगे। पहला वाला क्या है, front of car A facing the front of car B. तो फर्स्ट वाली फिगर में देखो कार ए और बी का जो फ्रंट है वो एक दूसरे के आमने सामने है, तो ये ब्लू वाला आपका साउथ है, इधर यहाँ साउथ है और ये नॉर्थ है और नॉर्थ है। अब यहाँ पर देखो क्या है, वही वाला जैसा मैंने अभी आपको दिखाया कि कार ए का जो साउथ है और कार बी का जो नॉर्थ है वो आमने सामने है, एक दूसरे से करीब है, तो अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे की तरफ खींचे हुए जाएंगे क्योंकि अनलाइक पोल्स हैं। तो आप लिखोगे मूव टुवर्ड्स ईच अदर, एक दूसरे की तरफ जाएंगे। दूसरे केस में क्या करना है आपको, rear of car A facing the front of car B. Car A का जो पीछे वाला हिस्सा है वो कार बी के फ्रंट के सामने है, यानी कार ए का पीछे वाला हिस्सा ये है। कैसे पहचानोगे, देखो ये लाइट वाला जो हिस्सा है इससे आप फ्रंट पहचान लेना। जैसे यहाँ पर देखो ये लाइट लगी है ना, जो हेडलाइट है ये फ्रंट का है, तो यहाँ पर ये फ्रंट है, इसमें ये फ्रंट है। तो जैसे कि हमसे कह रहा था कि कार ए का जो रियर वाला हिस्सा है, पीछे वाला हिस्सा है, वो कार बी के फ्रंट के सामने है। अब यहाँ पर नॉर्थ ये है, यहाँ पर नॉर्थ ये है, यानी रेड वाला हमारा नॉर्थ है और ब्लू वाला हमारा साउथ है। इसमें देखो नॉर्थ इधर नॉर्थ इधर, नॉर्थ नॉर्थ को आमने सामने कर दिया गया, तो लाइक पोल्स हैं, एक ही जैसे पोल है, तो रिपेल करेंगे यानी एक दूसरे से दूर भागेंगे। तो ये कार इधर भागेगी और ये वाली जो कार है वो इधर भागेगी। तो इसमें आप लिखोगे move away from each other. Third वाले केस में क्या करना है, car A place behind car B, car A को कार बी के पीछे रखना है, तो कार बी आगे आगे चलेगी, उसके पीछे कार ए होगी। इस केस में देखो ये साउथ है और ये साउथ है, तो क्या हो रहा है, इसका साउथ और इसका साउथ आमने सामने आ रहा है, लाइक पोल्स हैं, एक जैसे पोल आमने सामने आ गए हैं, तो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, एक दूसरे से दूर भागेंगे। तो ये कार इधर भागेगी, ये कार इधर भागेगी। इसमें भी आप लिखोगे move away from each other. Last वाले केस में rear of car B facing rear of car A, तो कार ए और कार बी का जो पीछे वाला हिस्सा है वो आमने सामने है। कार ए के पीछे वाला हिस्सा ये और कार बी का पीछे वाला हिस्सा ये, ये दोनों आमने सामने है। तो ये रेड वाला हमारा क्या है, नॉर्थ है और ब्लू वाला हमारा साउथ है। इस केस में देखो कार ए का जो नॉर्थ है कार बी के साउथ के आमने सामने है, तो अनलाइक पोल आमने सामने हमने कर दिया। अनलाइक पोल क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, तो ये दोनों जो कार है वो एक दूसरे की तरफ भागेगी। तो इसमें आप लिखोगे मूव टूवर्ड्स ईच अदर, एक दूसरे की तरफ जाएंगे। तो ये टेबल हमारा कंप्लीट हो गया। तो इस एक्टिविटी से आपको क्या पता चला, क्या दो जो सिमिलर पोल हैं वो अट्रैक्ट करते हैं या रिपेल करते हैं एक दूसरे को? तो हमने ये देखा कि जो सिमिलर पोल हैं, एक जैसे जो पोल हैं वो रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं, यानी नॉर्थ और नॉर्थ एक दूसरे से दूर भागेंगे, साउथ और साउथ एक दूसरे से दूर भागेंगे। व्हाट अबाउट अपोजिट पोल्स, जो अपोजिट पोल्स हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे? तो अपोजिट पोल क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, यानी नॉर्थ और साउथ एक दूसरे से करीब आएंगे। अब ये जो प्रॉपर्टी है Magnet की, इसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो किसी Magnet को सस्पेंड करके लटका के और दूसरा जो magnet है वो उसके करीब ले आओ, अलग अलग पोल, यानी एक पोल एक बार ले आओ magnet के करीब, फिर दूसरा पोल ले आओ, देखो क्या होता है। चलिए इसको करके देख लेते हैं।
अभी देखो इस तरह से एक magnet को हमने सस्पेंड कर लिया है, लटका लिया है। अब एक दूसरा magnet इसके करीब ले आएंगे। तो एक बार हम क्या करते हैं, ये जो दूसरा magnet है हमारा, इसका नॉर्थ पोल इसके करीब ले आते हैं। तो देखो ये चिपक गया जाके। कौन सा पोल चिपका है, ये देखो साउथ वाला। साउथ किससे चिपक रहा है, नॉर्थ से। अब दूसरे वाले magnet का साउथ इसके नॉर्थ के करीब ले आते हैं, तब क्या होगा, देखो ये चिपक गया, यानी नॉर्थ साउथ के साथ चिपक गया। वही जब हम साउथ ले आ रहे थे तो ये घूम के साउथ वाला इसके साथ चिपक रहा था।
अब यहाँ पर बूझो के पास एक क्वेश्चन है, क्या हो अगर जो magnet है उसको कंपास के करीब ले आए? तो चलिए करके देख लेते हैं।
अब ये चीज़ आपने पढ़ी कि कंपास की जो नीडल है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आके रुकती है, जिसमें ये जो टिप रेड कलर से पेंट है ये नॉर्थ की तरफ पॉइंट कर रही है, यानी ये वाला नॉर्थ का डायरेक्शन है। अब अगर एक magnet को इसके करीब लाएं तो अब क्या होगा, यानी अगर magnet का नॉर्थ पोल इसके करीब ले आए तो ये वाला नॉर्थ है और नॉर्थ इसके करीब आएगा तो क्या होगा। अभी आपने पढ़ा है कि जो लाइक पोल्स हैं वो रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं, और अनलाइक पोल्स अट्रैक्ट करते हैं। यानी इस नॉर्थ वाले पोल के करीब magnet का अगर नॉर्थ हम ले आएंगे तो एक दूसरे से दूर भागेंगे। वहीं ये वाला जो टिप है ये साउथ की तरफ पॉइंट कर रहा है और magnet का इधर से नॉर्थ ले आएंगे तो ये उसकी तरफ जाना चाहेगा। चलिए हम इसको करके देखते हैं प्रैक्टिकली। ये देखो, जैसे ही मैंने नॉर्थ magnet का इधर ले आया तो निडल का जो नॉर्थ था वो उधर भाग गया और निडल का जो साउथ था वो इस magnet की नॉर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो गया, क्योंकि इनके दोनों पोल अपोजिट हैं तो एक दूसरे से अट्रैक्ट करेंगे। और ये इस तरह से तब तक रहेगा जब तक कि हम magnet इसके करीब रखेंगे। अगर magnet को हटा देंगे तो फिर से ये देखो वापस अपनी पोजीशन पे आ गया, ये घूम के वहीं रुकेगा। अब इसके करीब साउथ वाला पोल ले आके देखते हैं क्या होता है। तो देखो ये नहीं घूमा इस बार, बल्कि इसकी तरफ अट्रैक्ट हो गया, एकदम ये फिक्स हो गया।
तो ये चीज़ भी आप समझ गए। अ फ्यू कॉशंस, कुछ सावधानी आपको बरतनी है। वो सावधानी क्या है उसको हम देखते हैं। Magnet अपनी प्रॉपर्टी को लूज कर देते हैं, यानी अपनी प्रॉपर्टी खोने लगते हैं। कब खोने लगते हैं? जब उनको हीट किया जाता है या हैमर किया जाता है, उन पर हथौड़ी मारी जाती है या उसको किसी हाइट से ड्रॉप किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको magnet के साथ नहीं करनी है कि चलो हीट करके देखें क्या होता है। तो magnet अपनी प्रॉपर्टी खोने लगेगा, यानी magnet खत्म होने लगेगा, यानी उसका जो मैग्नेटिज्म है वो खत्म होने लगेगा, वो अट्रैक्ट और रिपेल करना बंद कर देगा। इसी तरह हथौड़ी नहीं मारना उसको, किसी ऊंचाई से फेंकना नहीं है। इसके अलावा जो magnet है वो कमज़ोर हो जाते हैं अगर उनको सही तरीके से स्टोर ना किया गया, सही तरीके से रखा नहीं गया। तो हर magnet को रखने का एक तरीका होता है, ऐसा नहीं कहीं भी अलमारी पे रख दिए। कैसे रखना है? To keep them safe bar magnet should be. तो बार magnet कैसे रखना है उसको समझ लो। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ।
अब बार magnet को रखा कैसे जाता है वो समझ लो। याद रखना बार magnet को हमेशा हम पेयर में रखते हैं, यानी एक magnet अकेला नहीं रखते, बल्कि ये पेयर यानी दो है तो दो को एक साथ रखेंगे इस तरह से कि इनके जो पोल्स हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में हो। जैसे ये वाला नॉर्थ और फिर नीचे साउथ है तो ये वाला साउथ और नॉर्थ इस तरह रहेगा। यानी इस तरह से हम नहीं रखेंगे कि नॉर्थ और नॉर्थ एक ही तरफ हो और साउथ और साउथ एक तरफ हो, बल्कि उल्टे डायरेक्शन में हो। और इनके बीच में वुड या प्लास्टिक कुछ भी रख सकते हैं इस तरह से।
ठीक है, तो ये ऐसे हमने कर दिया। अब इसको हम ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि ये वाला साइड हमारा नॉर्थ हो और ये साउथ हो, या ये साउथ और ये नॉर्थ हो, और दोनों के अक्रॉस हम सॉफ्ट आयरन लगा देंगे, ये इस तरह से। तो ये आपका सॉफ्ट आयरन पीस है, इसको हम ऐसे लगा देंगे दोनों साइड। तो इस तरह से बार magnet को रखा जाता है। तो समझिए इनको आपको पेयर में रखना है। अनलाइक जो पोल है वो सेम साइड होने चाहिए और उनको आपको किसी वुड वगैरह से सेपरेट करना है और दो जो है सॉफ्ट आयरन उसके अक्रॉस यानी उसके किनारे पे आपको रख देना है। हॉर्स शू magnet की बात कर लें तो इसमें लोहे के टुकड़े को उनके पोल के अक्रॉस रख देना है। यानी आप यहाँ देख सकते हो ये लोहे का जो टुकड़ा है ये रख दिया गया, जैसे ये हिस्सा इसका नॉर्थ है और ये साउथ है, तो इससे टच करा के एक लोहे का टुकड़ा आपने रख दिया। अब magnet को आपको दूर रखना है किससे, जो कैसेट्स होता है, मोबाइल हो गया, टेलीविज़न हो गया, म्यूजिक सिस्टम हो गया, कॉम्पैक्ट डिस्क जिसे हम सीडीज़ कहते हैं और कंप्यूटर, इन सारी चीज़ों से आपको magnet को दूर रखना है। नहीं तो होगा क्या, इनकी जो वर्किंग है इस पर इफेक्ट पड़ेगा, आपकी इन चीज़ों को ख़राब कर सकता है magnet. ठीक है, तो ये पूरी कहानी थी magnet के बारे में और ये पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। तो बहुत जल्द ही हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे।
तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चली होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 science देखनी है ना तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 science की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.